आदमे लाइफ में बहुत सारी गलतिया करता है इन गलतियों से अगर कोई लोग हर्ट हो रहे होंगे तो ये बहुत गलत हो जाता है खुद की वज़े से बहुत सारे लोगों को तकलिफ हुए ये रिलाइस करकर आदमे रहे नहीं पाता तब उसे मोक्ष की चाहा होती है इसे में धीम के साथ पिएटा ये 2012 की मुवी आज मैं आपको एक्स्प्लेंश करने वाला हूँ ये एक रिवेंश दिलर मुवी है मदर एंसन के बारे में एक अनाद लटका लोगों से पैसे वसुल करने का काम करता है एक दिन एक औरत उसके पास आती है और उससे कहे थी कि मैं तुम्हारी मदर हूँ इसके बात क्या होता है ये हमें इस एक्स्प्लेंशन में जानेंगे तो चलिए शुरू करते है मुवी का फर्स सीन आता है और हमें दिखता है कि एक आदमी अपने आप को फास कर मार देता है ये सुसाइड कर लेता है इसके बाद हमारा में क्यारेक्टर ली हमें दिखाय गया है ली सोय होता है और उसे नाइट फॉल की प्रॉल्म होती है जब हम उसका घर देखते है तो वहाँ चिकन के पीसेस और फ्रेश देखते है उसके पास knife से target practice करने के लिए एक board होता है इस board पर वो एक औरत का poster लगाता है उसी पर वो हमेशा target practice करता है इसे पता है कि उसकी mother उसे छोड़ कर चली गई थी इसलिए वो बहुत ही woman को hit करता है इसे पता नहीं कि उसकी mother को ने इसलिए एक random poster उने लगाया हुआ है ली फिर काम करने के लिए बाहर निकल जाता है इसका जो काम है ये लोगों से पैसे वसुल करना है इसके main customers जो भी hand workers होते है जो हातों से काम करते हैं और instrument के साथ इनका लेना देना होता है ये इसके customers होते है ये उनको पैसे देता है पर इसके interest rate बहुत ही जादा होते है टाइम खतम हो जाता है तो लोगों को 10 गुना pay करना पड़ता है ये बहुत ही जादा हो जाता है इसलिए लोग pay नहीं कर पाते ली फिर उनके बास जाता है और उनके हाथ तोड़ देता है इसने already उनका insurance निकाला होता है जब इनके हाथ तोड़ जाते है तो इसका medical claim cover निकल जाता है और जितने पैसे इनने उसे O किये थे वो सब पे कर देते है आज फिर यही काम करने के लिए ली बाहर निकलता है नेकसी में हमें एक worker और उसकी wife दिखाई गई है यह बहुत ही डर रहा होता है क्योंकि अब ली इसके हाथ पेर तोड़ने वाला है उसकी wife भी वा होती है वो कहता है मैंने सिर्फ 3000 लिये थे यह 30 कैसे हो गए उसकी wife उसे कहता है कि तुम्हें आकल नहीं है तुमने insurance पर क्यों sign किया था वो कहता है कि मैंने पास कोई choice नहीं थी अब ली आने वाला है और यह बहुत ही tension में तो आकरी बार वो अपने wife के साथ intimate होना चाता है तब ही ली बाहर आ जाता है और इन दोनों को जुदा कर देता है इस आत्मी की wife ली को पगड़ती है वो कहती है कि मैंने साथ तुम कुछ भी करो पर इसे जाने दो ली फिर husband को बाहर निकाल देता है और shutter बन कर लेता है यह अपने कपड़े उतर थी है पर उसे कुछ भी नहीं करता सिर्व उसके पीट पर थोड़ा सा मारता है उसे थोड़ा सा पनीश करता है और फिर बाहर भीक देता है ली husband को अंदर लेकर आता है यह जो husband है इसके मशिनों से उसका हाथ वो कुचल देता है जब यह जा रहा होता है तो wife कहीती है यह जब तुम कर रहे हो इसके लिए तुम भुकतोगे सब जुर्माने तुम भरना पड़ेगा ली को कुछ फरक ने पड़ता और वो वहाँ से चला जाता है घर जाते जाते वो चिकन लेकर जा रहा होता है एक गली आती है जिससे हो सटक जाता है यहाँ उसकी मदर उसके पीछे होती है उसका चिकन उसके हाथ से चला गया था तो उसके मदर उठा कर उसे दे देती है इसे अभी पता नहीं है यह इसकी मदर है यह फिर ली का पीछा करते हुए उसके घर तक आ जाती है ली टोर बन करने के कोशिश करता है पर वो करने नहीं देती फिर वो अंदर आती है ली के बरतन मेंगरा माजने लग जाती है सब घर के काम वो करती है और फिर ली उसे बाहर निकाल देता है ली उसे पुछता है कि तुम यहां क्यों आई हो क्या मैंने तुम्हारा कुछ बिकाड़ा है इस ओरत के पास एक चाको होता है ली केरता है कि मार दो इससे कुछ भी भरक नहीं पढ़ने वाला उसके पेट पर ओल्डरी लोगों ने चाको से उसे मारा होता है तो इसके निशान होते है यह चाको वो ली को देते थी है रात में ली देखता है तो नीचे ही मदर उसकी बेटी हुए होती है नेक्स डे जब आता है तो इसका यह पीछा करती है उसके बीचे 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 जाकर उसे कहती है कि वो जब माफ करतो मैं तुमें अबेंडन कर दिया था उसका वा नाम लेती है और उसे वो माफ कर दे इसके लिए उसकी माफे मांगती है ली उस पर बिलेवने करता उसे जापड मारकर वहाँ से निकल जाता है अब हमें दिखता है कि ली और एक वरकर के पास आता है यह जो वरकर है यह अपनी मदर के साथ बेटा हुआ है यह अपने मदर का बहुत ही खयाल करता है ली जब वहा आता है तो उससे कुछ पैसे वह देता है वो इंट्रेस्ट सही से देनी पा रहा इसलिए ली उसे बहुत मारता है ली विर उसे एक construction site पर लेकर आता है यहाँ जो मदर है यह भी ली का पीछा कर रही है और यह सब देख रही है यह जो वर्कर है यह ली से कहता है अगर मैं creeper हो गया तो मैं मदर का मैं खैल नहीं रख पाऊँगा इसे अच्छा तो मैं मर जाओ ली कहता है कि तुम मरोगे तो तुम मेरे काम के कुछ भी नहीं रहोगे और उस बिल्डिंग से उसे नीचे किरा देता है यह बिल्डिंग जादा हाई नहीं होती है जिससे इसके पेर टूट जाते है ली मदर को देखता है और कहता है कि अभी के अभी यहाँ से चले जाओ वरना मैं तुम्हें यहाँ से फिक दूँगा मदर कहती है कि तुम्हारे हाथों से मरना इतना बुरा भी नहीं होगा जब यह नीचे उतर कर वर्कर के पास आता है तो वर्कर कहता है कि तुम्हें इसके लिए भुकतोगे तुम्हें भी मेरे जितना ही पेन होगा ये सब सुनकर जो मदर होती है इस आदमी के ही पेर पर मारती है वो उसे कहती है कि मेरे बेटे के भारे में तुम ऐसा नहीं बोल सकते है घर जाते जाते मदर ली से पुछती है आज तुम क्या खाने वाले हो मैं तुम्हारे लेकर लेकर आऊंगे ली कहता है कि मैं खुद ही कर देता है जब रात होती है तब ली इस फिश को फिर से देखता है तो फिश मर चुका होता है अब हमें थर्ड वरकर दिखता है इसने भी पैसे ले ले होते है और इसका भी टाइम खतम हो चुका होता है यह हमें दिखता है कि अपनी मदर को एक चिट्टी लिखता है इसके पास कुछ नीन की गोलिया होती है यह सब वो ले लेता है और सुसाइट कर लेता है लीव आता है उसकी मदर की चिट्टी दिखता है वर्गर की मदर का पता अब उसे मिल चुका है तब उसके घर वो आ जाता है इस वर्गर की जो मदर होती है यह blind होती है यह कुछ भी करने ही पाती है यह फिर उसे पुछता है कि bank account कुछ पैसे कहा तुमने रखे है उसे कुछ भी नहीं पताता अब यह अपने पैसे recover नहीं कर पाया यहाँ इस old lady का एक rabbit होता है जिसको उठा लेता है ली के mother ने उस fish के साथ अपना number भी छोड़ा होता ह यह number फिर ली लगाता है और उसे बात करता है उसे पुछता है कि क्या तुमें मैं mom पुकार हूँ ऐसा तुम्हें लगता है मैं बिना mother के 30 साल तक रहा हूँ तुम मुझे छोड़ कर चली गई थी यह से वो बोलता है बहुत हर्ट हो रहा होता है मदर फिर एक glory सुनाने लग जाती है ली को यह लगता है कि यह बहुत ही पासे यह आवाज आ रही है दरवाजा खोलता है दरवाजे के बाहर ही उसकी mother बेठी हुए होती है वो फिर उसे अंदर बेठाता है उसे पुछता है कि तुम्हारे पास proof क्या है मेरे body पर एक birth mark है उसके बारे मुझे पता हूँ कि अगर तुम मेरी mother हो तो तुम यह खालोगी यह mother के लिए बहुत ही hard होता है पर इसे prove करना होता है कि यह उसकी mother है इसलिए वो खाले थी है ली का mind बहुत ही twisted होता है उसे कुछ समझ में ने आता कि वो क्या कर रहा है हमने देखा था कि एक rabbit को ली ले कर आता है तो यह rabbit जो ली ब्रेकफास्ट करकर घर से निकल जाता है और एक worker के पास वह आता है यह जो वरकर होता है यह अपने wife से बात कर रहा होता है इसकी wife pregnant होती है ली जब वह आता है तो ली से यह कहता है तुम मेरा एक हाथ तोड़ने वाल हो तो क्या तुम दो तोड़ सकते हो उसे और भी ज कैसे कैसे हो सकता है तुम अपने son के लिए कैसे जी सकते हो worker उसे कहता है कि सब parents ऐसी ही जीते है ली को अब पूरा लग जाता है उसके हाथ अपनो तोड़ने नहीं वाला होता ली के पास insurance के पैसे होते है वह भी उसे offer कर देता है वहासे फिर वो चला जाता है ली जब घर प अपने mother को जो hit करता था अब वो नहीं कर रहा और एक construction worker होता है जिसके पैसे निकालने के लिए ली जाता है यह जो construction worker है यह middle aged है यह कहता है कि आप में cripple नहीं हो सकता यह उपर जाता है और building पर चड़ता है यह वहासे नीचे गिर कर suicide कर लेता है mother जोती है एक घर में ली की diary पढ़ रही होती है जिनकिन लोग को उसने cripple किया है यह मार दिया है यह सब की list हो पढ़ दिया है जो नाम cross हो चुके होती है यह सब मर चुके है यह देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है ली उसके mother के पास आकर बैठता है एक sweater ली की mother बुन देने वाला है इसलिए अपनी mother को कहता है कि अगर यहाँ कोई भी आए तो दोर मत खुनना अपनी mother के लिए अब वो वरी करने लग गया है बहुत सारे लोग को उसने मार रहा है तो कोई बदला लेने के लिए आ सकता है इसलिए वो यह वरी कर रहा है यह दोनों lunch खेलते है शॉपिंग mall में जाते है जिस तरह से छोटा बच्चा और उसकी mother एक मज़े का दीन गुजारते है उसी तरह से यह गुजारना चाता है सीटी में clown होता है जो बच्चों के साथ खेल रहा होता है बच्चे जिस तरह से खेलते है उसे की तरह यह भी खेलता है क्राउन वैसे एक आदमी उस पर हसने लग जाता है तो यह mother उस पर गुस्ता हो जाती है उसे पूछते है कि इतना funny क्या है वो से slap कर देती है यह आदमी mother को मानने वाला होता है तो ली भी वहा आता है ली उसे दमकाता है और वहाँ से चला जाता है यह फिर हमें एक विकारी दिखता है यह मैं तुमारी mother को मार दूंगा उसे वो रॉकल देता है ली अपने आप पर उसे चिडग ले और फिर उसे आग पर वो चला देने वाला होता है उसे कहता है कि तुम शेतान हो जो पैसो के लिए यह सब करता है ली की mother कहती है कि इसमें इसका कुछ फॉर्ड नहीं है जो पैर होता है यह भागते भागते नीचे चला जाता है ली और उसके mother फिर डिस्कस करते है कि जादा दूर नहीं जाएगा यह कही ना कहीं तो मर कर पड़ी जाएगा mother फिर देखती है तो ली जो होता है रात में उसे बहुत दर्थ होता है जब नेक्स दिन यह तुम ली होता है इसको पहना देती है ली अपने बॉश्र के पास आयए होता है उसे कहता है कि मैं अपरी काम छोड़ देने वाला हूँ उसका बॉस उसे बहुत मारता है ली का बॉस उसे कहता है कि मैंने सिब तुम्हें उन्हें क्रिपल करने के लिए बोला था उन्हें मार दो या उन्हें क्रिपल कर दो ऐसा मैंने कभी भी तुम से नहीं कहा था तुम इस काम से आप चले जाने वाले हो पर कोई ना कोई तुम से रिवेंज लेगा ली अपने मदर को कॉल करता है और वो फोर नहीं उठा रही होती है फिर वो घर पहुच जाता है मदर को कहता है, कि मैं बहुत ही तुम्हारे लिए वरीड था, क्योंकि तुम फोर नहीं उठा रहे थी, मदर भीर उसे स्वारी कहती है, आज चो होता है ली का बड़े होता है, ये दोनों उसके लिए केक काटते है, ली की मदर उसे कहती है, कि चलो आज एक ट्री हम प्लान करे रिवर के पास आते हैं, और इस ट्री को प्लान कर देते हैं, ये एक पाइम ट्री होता है, जो वाटर के पास नहीं जी सकता है, तो ली उसे पुछता है, मदर कहती है, कि हर आदमी कभी ना कभी तो मरी जाता है, ली कहता है कि ऐसा मत बोलो, उसके मदर मर जाए, ऐसा उसे न रहा होता, क्योंकि मदर जोती है या अपने आप ही ये सब आवाज निकाल ले होती है ली के घर को ये सब तैसनेस कर देती है, क्योंकि ऐसा लगे कि मदर को कोई लेकर चला गया है उससे बदला कोई लेना चाहता है, इसलिए ये सब हुआ है, ऐसा उसे लगता है लिको मालो में जिन लोगों को लीने हट किया है उनमें से ही गोई होगा जिसने उसके मदर को अपड़ट कर लिया होगा अब सब लोगों के पास वो जा रहा है वो एक आदमी के पास जाता है ये विल्चेर पर होता है उसे बहुत इगाले देता है और कर्स करता है एक आदमी को उसने मार दिया होता है उसके मदर का भी वो पीछा करता है वो पीछा करते करते एक स्पोर्ट पर पहुचाता है जहां उसका बेटा गार दिया गया होता है यह उसको हट नहीं कर सकती इसलिए हुँ वहाँ से चला जाता है और एक आदमी के पास आता है यह paralyzed होता है उसे धंगाता है, उसे पूछता है पर यह आदमी कहता है मैं तुम्हें मार सकता, तुम्हें तुम्हें मार डालता इसने भी यह नहीं किया है मुवे के फस में जो हस्बन और वाइफ हमें दिखाये गए थे वो अब इनके पास आता है इन दोनों को अब जगड़ा चल रहा होता है क्योंकि उनके पास रहने के लिए सही जगा नहीं होती इनके लाइफ अब बहुत बरबाद हो चुकी है वो एक दुसरे को ब्लेम कर रहे होते है तब ही ली वहा आता है उनसे पुछता है कि मेरी मदर खाया है हस्बन जो आता है वो बोलता है कि मुझे ये भी नहीं पता था कि तुम्हें मदर है इसमें वाइब जो थी हो उसे कहती है कि अगर मैं तुम्हें हंडेट टाइम सी मार सकती है तुम्हें मार देती है मैं वीच करती हूँ कि मेरे कार के नीचे तुम आजाओ ली उन्हें कुछ पैसे देख कर वहाँ से चला जाता है ली अपने सिक्रेट प्लेस पर आता है यह वही पलेस है जहाँ मुवी के वस में एक आत्मत्या कर ली थी अपनी मदर को ये ढूडनी पा रहा तो वहाँ वो सो जाता है ली की मदर वहाँ आती है ली सोय होता है तुसे सुनने पाता वो कहती है कि तुम एक राक्षस हो जो पैसों के लिए ये सब करते हो अब तुमारी फैमिली के साथ ये हो रहा है तुम हाट हो रहे हो अब ये रोकर कुछ ये फायदा नहीं है अब ये मदर फिर से प्रिटेंड करती है और ली को कॉल करती है उसे कुछ लोग मार रहे है ऐसा वो प्रिटेंड करती है और एक location भी उससे देती है यह वही building है जहाँ से ली ने एक आदमी को cripple कर दिया था ली नीजे आता है वो pretend कर रही होती है कि उसे यह ढखलने वाला है वो जोर से जिला दी कि प्लीज मुझे मत मारो ली फिर बचताने लग जाता है ली को लगता है कि उबर कौन है और उसे वो कहता है कि मुझे मार दो यह सब मेरी गलती है प्लीज मेरी मौम को जाने दो उसे बहुत ही पचता होता है और वो रने लग जाता है ली का पीछा कहतो है एक worker की मदर भी वहाँ आई होती है उसका son मर चुका है उसका बदला लेने के लिए वो मदर को ढखिल देने वाली होती है पर मदर खुद से ही गिर जाती है गिर कर वो मर जाती है जहां मदर और ली इन दोनों ने एक पेड प्लांट किया था वहाँ वो गड़ा होता है इस गड़े में अपनी मदर को डालने वाला होता है पर वहाँ उसे एक बॉडि मिलती है गुबी के फिर्स में जिस आत्मी ने सुषाइड कर ली थी उसके बॉडि इस गड़े की नीचे होती है मदर ने इसकी बॉडि गाड़ी वे होती है ली को लगा था कि उसके लिए उसकी बॉडर स्वेटर बुन रही है पर यह जो स्वेटर था इस body के लिए वो बना रही थी ली फिर जो husband and wife थे उनके पास आता है जो wife थी उसके गाड़ी के नीचे वो अपने आपको बान लेता है वो अपने बोला था कि यह तुमें गाड़ी से गुजल दू ऐसा उसे लग रहा है तो ऐसा ही अब होने वाला है wife बाहर आती है, गाड़ी स्टार्ट करती है और गाड़ी चलाने लग जाती है ली ने अपने आपको वहाँ पांदा ही होता है तो इसी वज़े से वो गाड़ी जब स्टार्ट होती है तो मर जाता है ली के मदर को पता था कि जब वो मर जाएगी तो इसे बहुत ही तकलिफ होने वाली है इतनी तकलिफ उसे अगर कोई मार दे तब भी नहीं होगी वो ली को डारेक्ली नहीं मार सकती थी इसलिए उसका ये प्लान था ली को छोड़ कर चली गई थी तो उसे अब पश्चाताब हो रहा था वो जब ली से फिर से मिलने के लिए आई तब उसने देखा ये कितना घटे आदमी बन चुका है ये लोग को हर्ड कर रहा है इन सब चीजों के लिए वो अपने आपको ही ब्लेम कर रही थी क्योंकि अगर वो अपने बच्चों को छोड़ कर नहीं चली जाती तो ऐसा नहीं बनता इतने सारे लोग नहीं मरते अपने बच्चों को खोने का दर बहुत सारी मदर्स को नहीं होता इसलिए अपने पापों का प्राइस्चित हो करना जाती थी इसलिए ली के साथ उसने एक fake attachment जुडा ली ली का trust पाने के लिए एक worker के पेर भी उसने तोड़े थे ली को अपने मदर पर छोड़ा सा चला गया था बर वो इतना अपने आप में इन्वाल हो चुका था तो ये कुछ देख नहीं पाया जब वो अपने गोड़ाउन में आया था तो वहाँ से body missing थी पर उसका उसने इतना खयाल नहीं रखा जैसे मदर का plan था कि बहुत ही pain में होगा और suicide कर लेगा वैसे ही अब हुआ ली भी बहुत ही pain में था वो कभी भी अच्छी life नहीं जी सकता था इसलिए उसकी मदर के पास यही option था कि अगर वो अपने आपको मार देगा तो उसे भी शान्ती मिल जाएगी ली की मदर लास्ट में अपना मोक्ष पा ले थी है यह जो movie थी इस movie को मेरे subscriber राजश्री दे इन्होंने request किया था इनकी request पर मैंने यह movie लाई है अगर आपको यह वीडियो अचा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारे एसी movies में लेकर आता रहता हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification आइकन दबाना मत भूलिए यानि कि आपको सब वीडियो मेरे मिलती रहे हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये